कम से कम कितने मार्क्स में आपका NIT में एडमिशन हो जाएगा, आज के वीडियो का टॉपिक यही है। और इसके अंदर हमने सारी टॉप से लेके जो लास्ट NITs है उसको भी कवर किया है। तो बिना देरी वीडियो को चालू करते हैं। तो सबसे पहले जिस NIT के ऊपर मैं बात करने जा रहा हूँ उस NIT का नाम है NIT इलाहाबाद। पहले इलाहाबाद यानी जो अब प्रयागराज है इसका पहले नाम इलाहाबाद हुआ करता था। तो अगर NIT इलाहाबाद की बात करें तो सीएससी का एवरेज पैकेज वहाँ पर रहता है twenty seven point zero seven lakh, ये उसका एवरेज पैकेज है। और जो बायोटेक है, बायोटेक का एवरेज पैकेज रहता है 12.25 लाख का, और उसका बायोटेक का ही अगर मैं हाईएस्ट पैकेज की बात करूँ तो 40 लाख तक गया था। और उसका जो प्लेसमेंट परसेंटेज था 89.6% या अप्रॉक्सीमेटली 90% तक उसका बायोटेक का रहा था। तो NIT इलाहाबाद में अगर आपको बायोटेक ब्रांच में एडमिशन लेनी है, ये आउटसाइड स्टेट्स की बात कर रहा हूँ, होम स्टेट की बात नहीं कर रहा, होम स्टेट में और कम मार्क्स चाहिए होता है, बस कुछ NITs को छोड़कर, जैसे NIT जयपुर वगैरह हो गया, उसका भी क्यों, उसका भी हम बात करते हैं। जनरल कैटेगरी को 142 से 151 मार्क्स चाहिए होंगे, ओबीसी कैटेगरी को 128 से 134, ईडब्ल्यूएस को 130 से 139 मार्क्स चाहिए होंगे, एससी कैटेगरी को 78 से 83 मार्क्स चाहिए होगा, और एसटी कैटेगरी को 67 से 72 मार्क्स चाहिए होंगे अगर आपको NIT इलाहाबाद के अंदर बायोटेक चाहिए। बेसिकली हम सबसे कम से कम मार्क्स का देख रहे हैं, तो यार इसमें सीएससी तो आई ही नहीं, तो इसमें जो सबसे ला, लास्ट रैंक जाती है, मतलब सबसे ज़्यादा जहाँ पर रैंक जाता है जिस ब्रांच के अंदर, हम उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं। और कोशिश करूँगा कि कहते हैं मैं उन ब्रांचेस का आपको एवरेज पैकेज भी बता सकूँ और साथ साथ प्लेसमेंट रेशियो भी बता सकूँ, जिससे आपको एक आइडिया लग जाए कि कॉलेजेस कैसा है, ठीक है। और इसके अंदर हमने सिर्फ छः NITs ही ली हैं, जिसमें दो अच्छी, दो बीच की यानी मीडियम, और दो क्या कहते हैं आपका जो लास्ट रैंक में आती है, जिससे आपको एक, लेकिन हाँ प्लेसमेंट सबके ठीक है, जिससे आपको एक आइडिया लग जाए। फिर आप बात करते हैं यार NIT जमशेदपुर का। NIT जमशेदपुर झारखंड के अंदर है, तो लोग यार झारखंड में समझते हैं ना कि यार तो फिर कैसा ही NIT होगा, इतना खास तो होगा नहीं, लेकिन जो कहते हैं ना कोयले में हीरा निकलता है, उसी तरीके से ये भी हीरा कॉलेज है यार, यानी काफ़ी अच्छी प्लेसमेंट और काफ़ी अच्छी एकेडमिक्स के साथ ये है कॉलेज NIT जमशेदपुर। तो NIT जमशेदपुर की अगर मैं सीएससी के एवरेज पैकेज की बात करूँ ना, तो 26.63 लाख का सीएससी का एवरेज पैकेज है। और साथ ही साथ मेटलर्जी, जो मटेरियल्स एंड मेटलर्जी का एवरेज पैकेज की बात करूँ तो 9.42 लाख का। मतलब ठीक है भैया, प्लेसमेंट कैसा रहेगा, नहीं ठीक है एवरेज पैकेज सही है, लेकिन प्लेसमेंट परसेंटेज क्या है, तो 100% है भाई। एम एम ई का जो प्लेसमेंट रेशियो वो 100% का है और ओवरऑल पूरे कॉलेज का 98 से 98% से ऊपर है। NIT जमशेदपुर में अगर जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग कर रहे हैं या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस का, तो आपका जनरली एक ही टाइप के मार्क्स चाहिए, 120 से 129 के आसपास ही रेंज रहेगा, क्योंकि इनकी जो रैंक है उसमें 2-3 हज़ार का ही अंतर आता है, उससे ज़्यादा का नहीं है। अच्छा, मैं एक और चीज़ बता दूँ, ये जो सारी कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ, जिस कट ऑफ के बेसिस में मैंने मार्क्स बनाए हैं, ये सी सेब राउंड के हैं, जोशा के नहीं है। असल में क्या होता है, जब आप JEE Main का exam देते हैं उसके बाद दो काउंसलिंग होती है, जोशा एंड सी सेब। जोशा काउंसलिंग 6 राउंड की होती है, उसके बाद कोई सीट बच जाती है तो सी सेब यानी स्पॉट राउंड काउंसलिंग में फिल की जाती है, तो स्पॉट राउंड में ऑल इंडिया रैंक ली जाती है, इसलिए मैंने उसके बेसिस पे बना रखा है, ठीक है।
एंड एससी Category को 76 से 81 और एसटी Category को 64 से 70 मार्क्स चाहिए होंगे और ये आउटसाइड स्टेट्स के चल रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं यार NIT श्रीनगर वाला। भैया NIT श्रीनगर मतलब प्लेसमेंट अच्छा नहीं होता होगा, लेकिन हाँ यार प्लेसमेंट अच्छा है। ओवरऑल एवरेज पैकेज का 8.33 लाख का है। हाईएस्ट पैकेज NIT श्रीनगर में भी 42 लाख का गया था और कैंपस काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी पुराना NIT भी है, ठीक है। और इसको मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है। मेटलर्जी ब्रांच की अगर मैं बात करूँ तो 92 से 100 मार्क्स चाहिए जनरल Category को, 90 से 98 ओबीसी को चाहिए, ईडब्ल्यूएस को 84 से 91 मार्क्स चाहिए होंगे, एससी Category को, Category को 65 से 70 मार्क्स चाहिए एंड एसटी Category को 59 से 64 लाने होंगे। अच्छा, ये जो 92 से 100 का मतलब क्या है, मतलब 92 अगर मैं बोल रहा हूँ उसका मतलब अगर मान लो आपका जो JEE Main का शिफ्ट है वो टफ है तो आपको कम मार्क्स में एक अच्छा परसेंटाइल मिल जाएगा, मान लो ईजी है तो आपको ज़्यादा मार्क्स में कम परसेंटाइल मिलते हैं, तो इसलिए रखा हुआ है, ठीक है। इसमें 2-3 मार्क्स ऊपर नीचे हो सकते हैं। अब बात करते हैं NIT रायपुर की। NIT रायपुर का नाम आप सबने सुना होगा, राइट। तो NIT रायपुर के अंदर जो मैं बात करने जा रहा हूँ जिस ब्रांच की, उसका है बायोमेडिकल। और NIT रायपुर की ओवरऑल एवरेज पैकेज की बात करूँ तो ये है 13.67 लाख, लेकिन ये जो पैकेज है ये ऑनगोइंग है। ऑनगोइंग का मतलब है कि ये अभी करंट डेटा है, इसका पैकेज अभी गिरेगा, यानी जब पूरी तरीके से प्लेसमेंट हो जाएगी तो इसका एवरेज पैकेज नीचे गिर के आएगा, 1-2 लाख का उसमें अंतर आएगा। हाईएस्ट पैकेज अभी तक का 55 लाख का रहा है, ये अभी ऑनगोइंग है, आगे क्या होता है वो बात की बात है। वैसे बता दूँ कि बाद में कंपनियाँ इतनी अच्छी आती नहीं है मतलब ज़्यादा पैकेज की, लेकिन कुछ कॉलेजेस में बाद में आ जाती है मार्च के आसपास भी। तो क्या कहते हैं, हम कंसिडर करके चल रहे हैं कि अभी तक का हाईएस्ट इतना ही है, ठीक है। और अभी ज़्यादा प्लेसमेंट हुई नहीं है। बात असल मैं बात करूँ बायोमेडिकल की तो NIT रायपुर के अंदर तो 103 से 114 मार्क्स चाहिए होंगे। ओबीसी ईडब्ल्यूएस सबको इतना ही चाहिए, 101 से 112 के आसपास। एससी Category को 67 से 72 मार्क्स चाहिए और एसटी Category को 61 से 67 चाहिए। और मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, अभी बायोमेडिकल के अंदर 30% का प्लेसमेंट हुआ इस साल तक का, अभी आगे जाके बढ़ेगा। लास्ट ईयर 50% से थोड़ा सा ऊपर था, तो बायोमेडिकल का इसी के आसपास जाता है। माइनिंग का इसमें काफ़ी सही है। अब बात करते हैं NIT जयपुर का। NIT जयपुर एक ऐसा कॉलेज है जहाँ पे होम स्टेट का कट ऑफ ज़्यादा, यानी उनको ज़्यादा मार्क चाहिए as compare to outside state वालों को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि आप सब जेई का प्रिपेयर कर रहे हो तो आप लोग कोटा जाते हैं, ऐसे ही काफ़ी बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में चले जाते हैं और वो लोग ट्वेल्थ का जो exam होता है वो वहीं से देते हैं। एंड होम स्टेट का क्राइटेरिया ये होता है कि आपने क्लास ट्वेल्थ कहाँ से दी है, तो जहाँ से दोगे तो आपको लग जाता है, तो इसलिए राजस्थान बच्चों का लग जाता है। NIT जयपुर के अंदर का आपको एडमिशन चाहिए जनरल Category को तो 140 से 148 मार्क्स, ओबीसी वालों को 120 से 127, एस ईडब्ल्यूएस को 128 से 136, एससी Category को 78 से 84 चाहिए और एसटी Category को 72 से 80 चाहिए। और बात करते हैं NIT जयपुर के ओवरऑल एवरेज पैकेज का, तो वो 12.43 लाख है, लेकिन ये 2022 का डेटा है, उन्होंने नया डेटा पब्लिश नहीं किया है कॉलेज ने। एंड उस समय का सीएससी का एवरेज पैकेज 20.42 लाख का था। अब हम थोड़ा सा इसके आगे बात करते हैं NIT नागालैंड का। अच्छा, NIT नागालैंड का मैंने अभी कुछ दिन पहले शॉर्ट्स अपलोड की थी यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अच्छे अच्छे वीडियोज़ आ रही हैं। तो NIT नागालैंड का आ, मैंने उसके अंदर ना मैकेनिकल ब्रांच का बताया था और इसमें मैं सिविल का बताऊंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी उस वीडियो में बता दिया था आपको शॉर्ट्स के अंदर कि इसमें सिविल ब्रांच भी है जिसके अंदर और कम मार्क्स पे भी आपका एडमिशन हो जाएगा।
बट मैंने उसमें मैकेनिकल ब्रांच का बताया था, इसमें प्लेसमेंट वगैरह मैंने सब कुछ बता रखी है, आप चाहो तो जाके उस वीडियो को देख सकते हो। तो NIT नागालैंड की अगर हम बात करें सिविल इंजीनियरिंग के लिए तो जनरल कैटेगरी यानी आउटसाइड स्टेट वालों का अगर आपके 88 से 94 मार्क्स होगा तो आपके एडमिशन होने के काफ़ी चांसेस हैं यहाँ पे। ओबीसी के एटी एटी टू से एटी नाइन, ई डब्ल्यू एस के 88 से 94 एंड अगर हम एस सी कैटेगरी की बात करें तो 67 से 72 मार्क्स और एस टी कैटेगरी का बिलो 55। अच्छा, मैंने यहाँ पे एस टी कैटेगरी वही मैकेनिकल वालों का लिया है, उसका रीज़न ये है कि यहाँ पे 4.98 लाख रैंक तक गया हुआ है आउटसाइड स्टेट के लिए, ये ऑल इंडिया रैंक की बात कर रहा हूँ मैं। तो इतना काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिला। आई होप इस छः एन आई टी से आपको एक मोटा मोटी वो मिल गया होगा आइडिया कि आपको कितना भी टारगेट करके चलना है दिमाग के अंदर, क्या मुझे इस टाइप के कॉलेज चाहिए तो कितना टारगेट करना होगा, आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिली होगी। और यार वीडियो बताओ कि क्या क्या निकालनी है, ठीक है, कि आपको क्या एन आई टी की प्लेसमेंट चाहिए, किस चीज़ के ऊपर आप इन्फॉर्मेशन चाह रहे हो, तो कमेंट करो तभी तो मुझे पता चलेगा। तो थैंक यू यार इस वीडियो को देखने के लिए।